जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैंग शैंग और बाकी सभी जीलू सिटी के अंदर मार्शल सोल हॉल के आदमियों से लड़ने लगे थे। टैंग शैंग के दोस्त मार्शल सोल हॉल के बाकी एल्डर से लड़ रहे थे और टैंग शैंग खुद सेवेंथ हेड फ्लेमन से लड़ रहा था। वहीं दूसरी तरफ़ क्विनमिंग गुईमी से लड़ रहा था और गुईमी किनमिंग को बुरी तरह से पीट रहा था। गुईमी ने क्विनमिंग के हाथ पैर तोड़ डाले थे और अब पीटते पीटते अपना हाथ भी आर पार निकाल दिया था। क्वीन मिंग समझ गया था कि अब वो गोइमी से नहीं जीत सकता है, लेकिन फिर भी उसे अपने डिसाइपल्स को बचाना था, इसलिए वो तभी तुरंत अपने एट सोल रिंग का यूज़ करता है। उसकी इस टेक्निक का नाम होली फायर वुल्फ है और इसका यूज़ करने के बाद यहाँ आसपास एक बहुत बड़ी फॉर्मेशन बन जाती है और उस फॉर्मेशन से बहुत बड़ी एनर्जी गुईमी और क्वीन मिंग दोनों के ऊपर आकर गिरती है। गुईमी इस एनर्जी को देखकर घबरा जाता है और वो वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन क्योंकि उसका हाथ क्वीन मिंग के शरीर के अंदर था, इसलिए वो जब अपने हाथ को बाहर निकालने की कोशिश करता है तो क्वीन मिंग और ज़्यादा दर्द सहता हुआ उसके हाथों को बाहर नहीं निकलने देता और फाइनली एनर्जी उन दोनों से टकरा जाती है। इतने में मौका पाकर उसके सभी डिसाइपल्स वहाँ से भाग जाते हैं, लेकिन वो सभी समझ जाते हैं कि उनके टीचर ने उनके लिए अपना सैक्रिफाइस कर दिया है। सभी डिसाइपल्स उस जगह से दूर जाकर अपने टीचर के लिए बहुत रोते हैं, लेकिन तभी हम उस ब्लास्ट वाली जगह को फिर से देखते हैं और वहाँ हम गुईमी को खड़ा पाते हैं। और हमें यहाँ से पता चलता है कि इस ब्लास्ट ने सिर्फ़ क्विनमिंग को ही खत्म कर दिया है। गुईमी इतना शक्तिशाली है कि इस अटैक से उसका बाल भी बांका नहीं हुआ है। हालाँकि क्विनमिंग के डिसाइपल्स अब सेफ़ हैं और गुईमी भी अब वहाँ से जाने लगता है, क्योंकि उसने तियांदो एम्पायर के एक बहुत बड़े योद्धा को अब अपने रास्ते से हटा दिया है। ये सीन बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेकिंग है, क्योंकि श्रेक स्कूल का एक डेविल आज ये दुनिया छोड़कर जा चुका है। वहीं दूसरी तरफ़ हम फिर से जीलू सिटी के अंदर देखते हैं, जहां मार्शल सोल हॉल के एक एल्डर अपने सैनिकों को आगे बढ़ने को कहता है। एम्परर जू भी अब उस एल्डर से कहता है कि हम तियांदो एम्पायर से हैं और हम कभी भी मरने से नहीं डरते। एम्परर जू भी अपने सैनिकों को काउंटर अटैक करने को कहता है और वहाँ अब हर जगह तलवारों के चलाने की आवाज़ सुनाई देने लगती है। चारों तरफ़ मौत का नंगा नाच हो रहा था और वहीं आसमान में टैंग शैंग और सेवेंथ हेड फ्लेमन आपस में फाइट कर रहे थे, जहां टैंग शैंग का हैमर और सेवेंथ हेड फ्लेमन का हथियार आपस में टकरा गया था। टैंग शैंग का हैमर अब बहुत ज़्यादा ताकतवर था और वो जहां भी पड़ रहा था उस जगह को तबाह कर दे रहा था। सेवेंथ हेड फ्लेमन टैंग शैंग की ताकत को अब समझ गए हैं और वो अब दूर से ही टैंग शैंग पर अपने हथियार को मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन टैंग शैंग उनके हथियार से बच जाता है। टैंग शैंग अब अपनी एट सोल टेक्निक, जिसका नाम blue silver demon mirror destruction है, उसका यूज़ करने का डिसाइड करता है।
सेवेंथ हेड फ्लेमन टैंग शैंग को उसकी सोल टेक्निक का यूज़ करते हुए देखकर हँसते हैं और कहते हैं कि क्या तुम मुझे सोल टेक्निक के दम पर हराने वाले हो? क्या तुम्हें नहीं पता कि मेरी सोल पार तुमसे कितनी ज़्यादा है और तुम कुछ भी करके अपनी सोल पार से मुझे नहीं हरा सकते हो? सेवेंथ हेड फ्लेमन हँसते हुए फिर से अपने हथियार को अपने पास बुलाते हैं और टैंग शैंग पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। लेकिन तभी टैंग शैंग कहता है कि मैं तुम्हें अपनी सोल टेक्निक से नहीं हरा रहा हूँ। ऐसा कहकर वो तुरंत फिर वेल टाइगर टीथ, जो कि उसकी सोल बोन की टेक्निक है, उसका यूज़ कर देता है और कहता है कि मेरा प्लान तुम्हारी सोल टेक्निक को हराना नहीं है, मेरा प्लान बस तुम्हारी ड्रैगन वैन को सील करना है। अब टैंग शैंग उस पर कंटिन्यूस अटैक करता है और ये हियाओ तैन हैमर की नई टेक्निक है और इसका नाम स्पेलो डिस्ट्रक्शन है। सेवेंथ हेड फ्लेमैन टैंग शैंग के प्लान को समझ जाता है और वो तुरंत फिर जल्दी से अपने हथियार को अपने पास बुलाकर टैंग शैंग से लड़ने की कोशिश करता है और उनमें अब one to one battle start हो जाती है। सेवेंथ हेड फ्लेमैन टैंग शैंग की ताकत को देखकर काफ़ी हैरान था और वो समझ जाता है कि हाउ तैन हैमर किसी भी तरह की स्पिरिट प्रोटेक्टर को तोड़ सकता है। सेवेंथ हेड फ्लेमैन फिर भी अब हार ना मानते हुए टैंग शैंग को एक और झटका देता है और उस पर ज़ोर से वार करता है। लेकिन टैंग शैंग इस बार भी अपने हैमर का यूज़ करके उसको काउंटर अटैक करता है। उनकी लड़ाई से इतना ज़्यादा ऑरा निकल रहा था कि आसपास के सैनिक उनके ऑरा से ही बेहोश होने लग गए थे। वही लड़ते लड़ते अब सेवेंथ हेड फ्लेमैन अपने रीसेंट पास्ट को याद करता है, जिसमें उसके मास्टर उसे बीबी डोंग की मदद करने का ऑर्डर दे रहे थे और उसे जीलो सिटी में जाने का कह रहे थे। अब इसके अब इसके बाद ये एपिसोड फिर यहीं खत्म हो जाता है।